प्रेज शुरुवात करते हैं हम लोग नया टॉपिक सांखे की माद्ध है और यह जो सांखे की माद्ध है ग्यार एजी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण चैप्टर है सांखे की माद्ध है इसके बाद जो आएगा माने बुचलन का यह दो चैप्टर ऐसे हैं जिसमें से नमबर 17 जितीनों कुश्ण यही से सुरुवात होगा सांखे की माद्ध से सांखे की माद्ध और माने मिशलम दोनों मिला करके आप लोग को अठारे नमबर का मतलब होता है कि गडित में पास यहना कि दो पार्ट पढ़ना और गडित में पास हो जाना तो गडित में पास होने से मतलब नहीं है मेरा कहने का मतलब यह कि अगर इन दोनों पाठों को आप अच्छे तरह से तैयार कर लेते हैं तो गडित में आप पास होने के लिए तो निश्चिन्थ हो जाएंगे और रही बात नंबर की तो नंबर हमारी कमन सुपकामना है कि आप लोग फिप्टी लाइए फिप्टी के आसपास लाइए नंबर तुछी शुरुआत करते हैं सांकी की माध्य का मतलब यह हुआ कि कुछ आकड़े हैं आकड़ों में वह पद उस पद की गड़ना करना उस पद के बारे में जानकरी लेना जो की सभी आकड़ों का प्रतिमिधित्यों करते हूं सभी आकड़ों को बता दे कि कि एक मान क्या हो सकता है जैसे कि कि किसी कि वरन के वा बात करते हैं तो को बताता है क्यों कि मेरा जो है इसमें मेरा 80 है जैसे जमकर कर के वो क्या करता है एक सभी नमबरों का एक परसंट बता देता है और वह जो होता है उसी को मत देखाते हैं और वह 65 परसंट जो है जो 65 परसेंट बताए नमबर वो उस प्रतिनी जित करता है यानि कि लगभग सभी में मिला करके 65 के आसपास का सब नंबर है कुछ में ज्यादा होगा कुछ में 65 से कम होगा ठीक है तो सब मिला करके जो नंबर होगा वो 65 परसेंट होगा और वह नंबर सभी नंबरों का मात देखा लाता है तो हम लोग इसमें उनी सब का अध्यान करेंगे और मात निकालने के जो ग्यारेजी में विधियां दी गई है वो है पांच है तो बहुत सी लेकि इसमें पांच है तो पहला है समांतर माध्य समांतर माध्य इसको करते हैं अरित्मेटिक मीन दूसरा है माधिका इसको करते हैं मीडियन तीसरा है बहुलक इसके अंग्रेजी होगी मोड चौथा है गृत्तर माध्य जीओमेट्रिक मीन दूसरा है और पांचवा है हरा आत्मा पांध्य हार्मोनिक मीन दूसरा है जिनके बारे में हम लोग को अध्या करना है तो इनके बारे में हम लोग सब्सक्राइब करेंगे शुरुआत करते हैं पहले समांतर माध्य अब समांतर माध्य समांतर माध्य क्या है समांतर माध्य का मलब कि यह माध्य होता है जो है जो सभी पड़ों के जितने फिया तया हुए हुए जिसने भी उपिए दिए गए हुए दिशे कि जितने भी लखरी दियाない जबहबyards निगाल करके इसी जितने विपण है उसकी संख्या से भाग दिनते हैं अब यससे सी ही आप शेविशे हैं अब शेविशे में असी बैयासी तीरसट चौरानवे च्छी असी नब्डे इतना नंबर पाया रहाँ कर तो अब समानतर माद निकालना होगा तो क्या करें इन सभी नंबरों को हम जोड़ देंगे जोड़ करके एक दू तीन चार पांच छेविशे हैं तो समानतर माद होगा उसको लिखेंगे पदू का योग बटे पदू की संख्या तो पदू का योग करना होगत क्या करेंगे असी प्लस बैयासी प्लस तीरसट प्लस चौरानवे अट रिदिदा होगा उसा त्यासी प्लस नभी नग्वे थो प्लसडल्ट की बटा च। ये कितना हो जाएगा चर्दास तीन तेरदू पंद्रह बाइब देंगे इतना परसेंट हो जाएगा यह परसेंट दें तो एड़ेज्ट वह है इसी को समांतरमाद दिखा जाता है समांतरमाद कैसे निकालेगे पदो का योग बटे पदो की संख्या और पदो का योग अगर हमको करना हो तो हम इसको लिखेंगे सिग्मा एक्स करते हैं सिग्मा एक्स बटे में यन जहां एक्स पद है पदों को जोड़ देंगे और बटे में पदों की संख्या से भाग कर देंगे तो हमारा समांतरमाद निकल जाएगा तो अगर करें हम समांतरमाद निकालना सुरू करते हैं तो समांतरमाद निकालने के हमारे पास दो तरीके होते हैं समांतरमाद निकालने के दो तरीके होते हैं एक तो होगा विधी निकालने के विधियां दो होगा पहला सरल विधी और दूसरा जो है लभू विधी करके होता है तो अभी जो हम लोग निकाले थे ना वो सरल विधी में आता है तो सुरत करते हैं वो सरल विधी करी सरल विधी में पहला सरल विधी में एक तुब हो गया हमारा समानतर माज्ड बराबर सिग्मा एक्स बटेमियन यह कब होता है जब प्रतेक पद प्रतेक पद जो है उनकी संख्या एक एक करके है दो-दो भी होगी तो भी हम योगफल करके संख्या से भाग दे करके लिकाल सकते हैं लेकिन आगर कि पदों की संख्या बहुत अधिको जब पदों की संख्या बहुत हो दिखो उसमें कुछ पद ऐसे हैं जो एक से अधिक बार आये हैं दो से दो बार तीन बार चार बार पाच बार आये हैं तो उसको कैसे निकालेंगे जैसे माली जी दिखिए दो दो तीन चार यहां पर एक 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 दो दो एक दो और रहे हैं तीन तीन चार पाँच पाँच आठ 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 एक संख्या साथ भी लिए लेते हैं कितने संख्या लिए हम पद कितने हो गए एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस ग्यारा बारा तेरह जोदा पंद्रह कितनी पंद्रह कि यन बराबर हो गया पंद्रह और सिग्मा एक्स यानि कि योगफल यह कितना हो जाएगा साथ आठ पंद्रह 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 आठ तेहिस आठ एटिस पांच छतिस पांच एक तालीस चार पैंच तालीस तीन आठ तालीस सब्सक्राइब कितना हो गया तो समानतर माली कितना हो जाएगा सिग्मा एक्स बटे मेरियन बराबर है साथ बटे पंद्रह कितना जाएगा चार आठ यह चार चार देखा जाए तो चार मंद्रह नहीं है में एक दो तीन चार 5 6 7 में पत पर है इधर एक दो तीन 4 5 6 7 8 नौवे जगह 9 श्ताफ पर यह नहीं है तो हम जो माट्य निकालते हैं या एवरेज निकालते हैं जरूरी नहीं कि एकदब ठीक पदों के संख्या के एकदम ठीक मद्ध में ही आवे कि मद्ध से इधर उदर आ सकता है लेकिन मद्ध के आसपास ही रहेगा मद्ध के आसपास रहने के कारण ही इसको हम लोग केंदरी मान करते हैं यह सब जो मान निकालते हैं हैं यह पद हुए पद कौन कौन सा है मेरे पास एक है दो है तीन है चार है पांच है छे नहीं है एक दो तीन चार पांच शाथ आठ इस तरह से है पद और यह हम देखने एक जो है कितनी बाराय है तीन बाराय है कि दो कितनी बाराय है तीन बाराय है तीन कितनी बाराय है दो बाराय है चार एक बाराय है पांच दो बाराय है साथ एक बाराय है और आठ कितनी बाराय है तीन बाराय है और यह जो तो हमनों क्या करेंगे इसका गुड़ा करेंगे तो हमको मिलेगा गुड़ा कर दीजे यहां होगा तीन यहां होगे छे छे चार तस साथ चोविस अब अगर कहीं कि इसको जोड़ें जो की नंबर रिपीट हुआ है तो यह तीन तीन चार दू आठ नौ ग्यारे बार तिन पंद्रग यह पंद्रह हो गया और यह शेतिन नौ चार पंद्रह चार नुद्रेश दसुनतिस अच्छतिस चोविस साथ यह अब इस साथ में इस पंद्रह का वागत दें कि तभी हमारा मन निकल जाएगा लेकिन हमारा यह जो लिखने का ताथ पर था उसका एक मतलब था अगर इस पत को हम एक्स लिख दें और यह जो रिपीट हुआ है इसको हम एफ कर दें तो और यह जो गुड़नफल हु कि देख रहे हैं कि एक साहानी बन गी और को इससे सवाल आफ़ोर करना अपहल आसान हो जाएगा यह तुढ़े इसको हम बारमबारता करते हैं इसको कह कहेंगे बारम मारता तो फ्रिक्वेंसी का फिर्स्ट लेटर एफ जो है उसको लोग ले लेते हैं तो वो बजाता है एक्स पद है और यहां पर एक्स यह क्या है तो इसको टोटल को हम लोग से दिखाते हैं सिग्मा-इफ वराबर यह हो गया और यहां सिगमा एफ, एक्स बरबर यह हो गया, तो जिसे यहां पर समानतर माध निकालने के लिए, हमलों क्या किए थे, सिगमा एक्स बटे एन की थे, एन की साथ बटे बटे बंदरा, यहां पर क्या करना है, समानतर माद्द बरावर सिग्मा एप गुड़े एक्स और यहाँ पर सिग्मा एप कर देंगे यन की जगा सिग्मा एप कर देंगे बारम बरताओं का यूग बारम बरताओं का यूग कर देंगे तो वो पदों के संख्या ही आएगा और यहां पर 12 बार ठाक गुड़े परकर के उनका यूप कर लेंगे तो सग्मा फेक्स हो घ Today हमारे माद्यर समांतर माद्यors चार आएगा है अट्वी याद आया मादि कैए चाहे है निश्क है करद और यह अगर यह मुलाद्ध मतलब समानतर मात हो ता है अच्छा ये तो ऐसे हो गया अब अगर कहें वर्गा अंतराल करके दिया है ये कहें कि जैसे ये जो कुछ पद ऐसे हैं जो 0 से 10 की बीच में है कुछ पद ऐसे हैं जो 10 से 20 की बीच में है उनकी संख्या दिया रहेगा और एक अंतराल दिया रहेगा उन संख्याओं को नहीं द देगा वस यह बता देगा कि इसके इसके बीच में इतनी संख्या है ठीक है तो उन सवालों को हम कैसे करेंगे जिसे गुष्ट्र में दिये रहेगा ऐसे देदेगा वरगंतराग और बारम बारता इस तरह से करके देगा सवाल बारम बारता है तो जिसे भड़ रतर जीरों से दस कि दस से बीस के जीश से तीस इसे चालिस नहीं से प्चास पचास से साट दो ती दीस ताiasm लेंगा तो ऐसी इस्तिति में हम समानतर मार्द कैसे निकालेंगे क्योंकि दो पत्ध चाहिए कि कौन कौन से पद है और उनकी संख्या कितनी है यहाँ पर संख्या तो दिया हुआ है लेकिन यह जो दो बार दिया है यह 0 से 10 के बीच की संख्या बता रहा है कि 0 से 10 में कुछ संख्या है जिनका कुछ संख्याओं को लिया गया है जिनका संख्या दो है कि यहां जिरों से दस के बीच फिरश पोलिए यहां पर कि रहे बता रहे बीस से तीस के सबस न mental ऐगए को है पचास से साथ के बेश को भी रहा आगा इस साणि को डूसरी तासर कर दिने वारें बार्बारता ये तो दिया रहेगा ये तो सवाल में दिया रहेगा हमको क्या करना है और अलक से हमको क्या करना है वह लोग यहां पर देखेंगे यह बार हम लोग एफ से लिखा की यहां पर हमने इत्ती निकालेंगे मद्हेमान लिए हैं अब मद्हेमान की निखालना है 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 मद्ध्यमान को हम लोग एक्स से दिखाएंगे relative मेशित होता है मद्यमान में पद होता है अब हम उखर खूलर करेंगे क्यों कटा है है ह sharing जीरो से 10, 10 से 20, 20 से 30, 30 से 40, 40 से 50, 50 से 60, इनकी बार मर्ता 2, 3, 4, 1, 2, 5 जocyता करना है कि जीरो से 10 के बीच में दो संख्याय हैं और वो दोनों संख्याय कौन कौन सी ही कि यहन निश्यति नहीं कर पाएंगे कि दोनों संख्याय कौन कौन सी होंगी हैं अभी हमारे हिसाब से यह होना चाहिए तो जीरो और दस के बीच में हम ऐसी संख्या को चुने जो तोनों संख्या का प्रतियधं करें तो हम उसके लिए गरते है ने इसका मध्य ले लें लेते हैं देखेंगे दस का अंतराल है तो दस जोटेजे आग गया 15 जिसमें दस उड़ेंगे तो 35 45 और 15 कि एक्स निकल गया कि अब हमनों क्या करें अब हमारे पास एक्ष भी मिल गया एक्स भी मिल गया तो हम एक्स निकाल ले एक्स दो पाच्चे दस कि पंद्रतियां 45 कि पचीश चुका सोब 35 में करेंगे तो 35 कि अब हमको जोड़ना क्या क्या है एक एक एक्स वाले को जोड़ना है और एक एफ वाले को जोड़ना है तो यह हो जाएगा सिग्मा एफ और यहां हो जाएगा सिग्मा एफ एक्स टोटल करें 3 दू 5 चार्ण नौ दस गोड़ना पांच पर दस पर पंद्रह एक खासर दो चार छे तिन नौ नौ ठारा साथ चीज परहाशी लादो तीन दूपांच पांच पांच सो पच्पना गया तो अब यह त्यार हो गया तो आप समांतर माध्य समांतर माध्य पर क्या हो जाएगा सिग्मा एफ एक्स बटे सिग्मा एफ तो कितना हो जाएगा पांच सो पच्पन बटे सत्रा तो यह कितना हो जेस त्रतीन क्यांवन चार बचा पैंतालीस वाग शत्रत दुना चोंटीस ग्याव जाना एक्सोंदस सब्सक्राइब चारट सब्सक्राइब सब्सक्राइब यह जो है और यह जो है ना इसके पहले जो हम लोग बिना अंतराल का पढ़ेते नहीं उसको अस अत्रत चरेंड यह बोलते हैं और यह जो है सतत्स भीनिंग आता है मुट्प सतत्स भीनियां तो डeon है कंटीन्मा सिर्वीं और और यजिक और या इसके पहले वाला जिसमें अपरकंतराल नहीं दिया हुआ था उसको आम लोग करंगे डी सिक्रेट सिरीज और सतत्स रेड़ी यह हो गया अब हम लोग पढ़ेंगे लगु रिदी यह तुसर विदी था अब लगु विदी लगु विदी क्या है अब है कि यह समझ में आया होगा है सेकेंड है हम लोग का लगु विदी है मेरे हिसाब से देखिए लगु विदी तो नाम है लेकिन मेरे हिसाब से शरल विदी से यह बढ़ा हो जाता है कहने को लगू लेकिन काम दिर्ग हो जाता है कि इसमें भी प्रस्ण जो है उसी तरह से देखा कि वर्गंतराल और अच्छा वो में मिटाद यानि तो उसी को लेते तो लोग आंसर चेक कर लेते कि दोनों विदियों से यह आंसर एक ही आता है कि नहीं चलिए यह हो गया कि अच्छी पांच मान लेते हैं कि वर्गंतरा उसमारा और जिरो से टैन दस से बीस हिसे तीस तैससे चालीस और चालीस से पचास वर्गंतरा उस जाएगा दो इस कि के शने कशन से रहे हां आझ मैं ये और और यह तो कर्सें में दिया रहे हैंगा हम लोग अब रीव हoga इसको कैसे करें लगु विधि का मतलब ये हो गया कि लगु कि आवसकता क्यों पड़े कि यह जैसे यह पद है इससे पद निकालेगे जो पद होगा और बारामबारता होगा कभी-कभी इतने बड़े-बड़े हो जाते हैं कि उनका गुड़ा जिसे एफ-एक्स निकालते हैं तो उनका गुड़न फल आसान नहीं जाता है बहुत बड़े करने के लिए लगविदी का प्रयोक किया गया है इसमें क्या करते हैं ना कि जो पद ड्याए एक्स में से किसी एक पद को कॉ माल रहते कि यही कल्पित माद यही कल्पित मा वड़ुअ को गपना कर लते हैं कि यही कल्पित माद यह और उसके सवयोग से हम आगे बढ़ते हैं तो चलिये सुर्वाराट करते हैं हम लोग टेबल बनाएंगे urun अक उन्य प्ष्टोवरणनद्राल बारम बारता अब फिर मंद्देमान चलिए दिखते हैं कि इसमें आगे कैसे कैसे करना है जैसे जैसे आता जाएगा उसी तरह से लूप उसको इसको पढ़ा दे रहेंगे वर्गंतराल में हमार पास है जीव से 10 10 से 20 20 से 30 30 से 40 40 से 50 40 से 50 तो यह चीज़ तो हमारा हो जाएगा योगफल के लिए कामा जाएगा चलिए मैं डीवन नीवनि शीव सीमा को जोड़े से बटे करते हैं तो जीरस झूद के तो आएंगा पांच सबाइं अनृएं 10 35 और 10 45 अब करना क्या है ना कि अब जिसे 35 गुड़े 4 45 गुड़े 3 यह तो गुड़ा हम कर पाएंगे लेकिन अगर कि यह यह जिसे माले कि 400 435 648 756 और यहां पर 135 140 ऐसे करके रहता तो उनका गुड़ा करने में दिक्कत होता तो उसी को आसान करने के लिए और हम लोग एक कल्पीत माते हैं यह हो जैगा यह यह रहीक्या है कि मद्ध्य में का तो यहां पर मंत्यमें पचीस है तो एक्टम ठीक यह तुसकी पदों के संक्या 5 इसलिए बगन मंत्यमें गया है पचीस तो हम पचीस को न मान करके जिसए मनं में है तो हम अगर कि इसको माने तो क्या दिखत है कि इसको मनें एक कलपित मात की अ कल लाता है यहां पर निकालेंगे डी जिसका मान होता है X-A X-A X यह है यह है यहां पर हम करेंगे 5-35 परवर माइनस 30 15-35 परवर माइनस 20 25-35 परवर माइनस 10 35-35 परवर 0 और 45-35 परवर 20 थिक यह हमारे निकल गए अब दिखी अब यह तो आए है 20-30-10-20 अब इससे किसी भी संक्या में गुड़ा करना होना तो एकदम आसाम हो जाता है तीस का मतलब कि 3 से गुड़ा करके 1-0 बढ़ा दीजिए तो 3 से 5 से 4 से 1 से 2 से गुड़ा करना किसी भी संक्या में एकदम आसान है इसलिए इसको लगुवी दिखा जाता है इसलिए इसको लगुवी दिखा जाता है कि इससे गुड़ा एकदम आसान हो गया अब चरी यहां पर निकालेंगे हम FD F गुड़े D जो Fx निकालते थे अब यहां पर हम FD निकालेंगे FD ध्यान से करेंगे यह यहाँ है यहाँ है यहाँ जाएगा माइनस स्था फिर five का उलगए तो माइनस हुआ है कि तीन से बुर्णा करेंगे तो माइनस थी से 10 में तो साथ जुड़ना क्या है जिसे हम लोग एफएक सो जूड़ते थे और एफ पयंजी ईएप घुरिज़़ा क्योंकि एभ का योग पदों की संख्या को दर्शाता है तो पदों की संख्या से हमको भाग हमेशा देना ही देना है क्या फ्ल निकालते से फेल है ऐसना देऊbare तो यह इस माइनस वाले पद भी है यह माइनस है और यह प्लस है कट गया तो बचेगा क्या माइनस 130 सिग्मा एफ डी कि बराबर माइनस 130 यहां तुम्हाले जैसे हो गया ने तो क्या करते माइनस को एक सा जोड़ते तो हमारे पास आता माइनस वाला यहां पर प्लस वाला कितना है साथ और होता तो यहां पर हम इसको गटाएंगे से घ्रिण माइनस यहां पर इसको भी जोड़ेंगी सीग्मा एफ को दो, पांच साथ, तिल दस, सत्रा हो गया, समांतर माद, ये कलपित माद जो माने हैं, उसका समांतर माद कैसे निकालते हैं, समांतर माद बराबर कलपित माद है, ए और प्लस सिग्मा एफडी सिग्मा एफ तो ए कमान कितना है पैंट तिस प्लस एफडी माइनस एक सो तीस बटे में साथ तो यह देखी 35 यह माइनस से यह माइनस हो जाएगा एक सब्थीस में सत्रह बात देना है तो सत्रह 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 एक सोवेजिश आएना सक्षज़ एक सोवेश और बचे का 11 ग्यारा का मतलब दस्मलों लगाएं इंगरें 110 शका एक सो दू और फिर नौग शक्राइब पचासी तो ऐसा करते हैं अब इसमें से घठाई है देखिए दस्मलों के बाद दो अंख है तो ऐसे लिखेंगे से पांच नौ में से चागया तीन और यहां पर चौदर में से साथ के साथ 27 अब ताइस दस्मलों के तीन पांच है यह एंसर होगा कि तो इस तरह से हम लोग समांतर मांद्य में शरल भी थी लगू भी थी सरल भी थी में हम लोग विना बारंबारता का जैसे एक पर अगर अलग अलग है तो उससे कैसे हम लोग समांतर मांद्य में निकाले तो उसका योगफल निकल गया था उसमें हम लोग को मिला था सिग्मा एफ्स का और एक्स का इवड़ा किये तो अधेशार और योगफिल करके लिए तो हमको जो बाराम बढ़ता था उसका भी उक्किये तो हमको मिल एस खर शिग्मा एफ कि Kundu के शंख्या को को बताता है और सुद्राइफ टोटल पदों को योगफल को बताता है तो समांतर माध के लिए निकाले से सिग्मा एकस बटे सिग्मा आफ वह और सतत शरेणी में आया था दूसरा इसे जिसमें कि वरगंत राल दिया होँ था वर्गंत्राल में हम लोग क्या किये थे कि बारमबारता की साहता से वर्गंत्राल की साहता से मत्यमान निकाले फिर उसके बाद एफक्स निकाले, ये लगुविदी में एक विदी है, लगुविदी में हम लोग क्या किये थी न, फ़्यंदराल दिया है, भारम भारता दिया है, तो बर गंतराल से vraag मद्यमान निकाल लिए, और उसी मद्यमान में हम देखिये, हम 25 भी निकालते, 25 भी करते न, तो भी हमारा एंसर इतना ही आता तो हम 25 न माल करके 35 किए तो 35 हमारा जो है कल्पित मात हो गया इसको हम लोग ए से दिखाते हैं D निकार लिए, बिचलन जिसको करते हैं D क्या है, बिचलन बिचलन इसको अंगरी जिम बहते हैं, deviation D यहां इसी लिए लिए गया है, deviation का फर्स्ट लिटर D यहां पर लिए गया है, D का मतलब X-A, D निकल गया, अब उसका F में गुड़ा कर देगे, यह हमको मिल जाएगा FD फिर उसके बाद, हाँ, जब समानतर मात निकालेंगे तो जो कर्फित मात माने हैं उसको हम लोग जोड़ेंगे, तब उसके बाद Sigma FD वर्सिगमा याफ कर देगे, और उसमें Fx वाले में क्या करना था, सीधे Sigma Fx वर्टे Sigma F किये थे, उसमें और कुछ अलग से जोड़ने की ज़रूरत नहीं थी, लेकिन लगुवीदी में हम लोग कलपित माध माने हैं तो कलपित माध को Sigma FD वर्सिगमा याफ में जोड़ेंगे, जोड़ेंगे तो यह answer आएगा, ठीक, तो समानतर माध के लिए इतना है, और लोग नेच्ट वीडियो में देखेंगे कि माधिका कैसे निकाला जाता है,